नमस्कार दोस्तों, direct Vedic remedies चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। shani jayanti पर पूजा में जरूर शामिल करें पांच खास चीजें, शनि दोष नहीं करेगा परेशान। न्याय प्रिय देवता शनि देव का जन्मोत्सव हर साल ज्येष्ठ अमावस्या पर मनाया जाता है। इसे shani jayanti कहते हैं। इस दिन शुभ फल पाने के लिए सूर्य पुत्र शनिदेव की विशेष पूजा करनी चाहिए। shani jayanti 19 मई 2023 को है। shani jayanti को लेकर मान्यता है कि इस दिन कुछ खास चीजें शनिदेव को अर्पित की जाएं तो शनि के साढ़सती और ढैया के अशुभ प्रभाव कम हो जाते हैं और साधक मानसिक और आर्थिक रूप से मजबूत रहता है। आइए जानते हैं ज्येष्ठ मास की अमावस्या पर यानी shani jayanti पर शनिदेव को कौन सी पांच चीजें खास तौर पर चढ़ानी चाहिए। सरसों का तेल। पौराणिक कथा के अनुसार रावण के चुंगल से शनि को छुड़ाने के बाद हनुमान जी ने उनके शरीर पर तेल से मालिश की थी और शनि को दर्द से मुक्त किया था। तभी से शनिदेव पर सरसों का तेल चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है। shani jayanti पर शनि की शिला पर तेल से अभिषेक करने से गंभीर बीमारियों से मुक्ति मिलती है, दुख दर्द खत्म होते हैं। शम्मी के पत्ते। शम्मी के पौधे को शनिदेव का पौधा माना जाता है। इसके साथ ही माना जाता है कि भगवान शिव को शम्मी चढ़ाने से वह जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। इसके फल, पत्ते, जड़ चढ़ाने से शनिदेव के प्रतिकूल प्रभाव कम हो जाते हैं, आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। नीले फूल। शनि का नीले रंग से संबंध है, इसलिए उन्हें नीले रंग के फूल अति प्रिय हैं। shani jayanti पर अपराजिता, शम्मी के फूल, आक के फूल शनिदेव के चरणों में अर्पित करें। मान्यता है इससे तरक्की के रास्ते खुलते हैं, नौकरी में चल रही परेशानी दूर होती है। नारियल। shani jayanti के दिन एक जटा वाला नारियल, 100 ग्राम काले तिल, 100 ग्राम उड़द दाल और एक कील काले कपड़े में लपेट दें। अब शनि मंदिर में शनि चालीसा का पाठ करें और फिर उसे बहते हुए पानी में प्रवाहित कर दें। इससे आपके शनि और पितृदोष में कमी आती है और आपके धन की वृद्धि होने लगती है। नजर दोष से मुक्ति पाने के लिए ये उपाय कारगर है। काले तिल, काली उड़द। काले तिल का कारक शनि ग्रह ही है। कहते हैं कि शनि की पीड़ा से राहत पाने के लिए shani jayanti पर शनिदेव को एक मुट्ठी काले तिल और काली उड़द चढ़ाएं और फिर काले तिल का दान भी करें। इससे राहु केतु जनित दोष भी शांत होते हैं। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।